नमस्कार साथियों, आज हम करने वाले हैं राजस्थान जीके के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों का टेस्ट। तो जल्द वीडियो स्टार्ट करते हैं और लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन। राणा प्रताप के वफादार घोड़े का नाम था। बताना है साथियों, जो राणा प्रताप थे उनके वफादार घोड़े का नाम क्या था? कंठक, मस्त, मालानी या फिर चेतक। तो साथियों जो राणा प्रताप है उनका घोड़ा था चेतक। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान का भीष्म कहा जाता है। राजस्थान का भीष्म किसे कहा जाता है साथियों? कुंवर चुंडा को, मोकल को, राणा कुंभा को या फिर इनमें से कोई नहीं। तो साथियों जो राजस्थान का भीष्म है ये कहा जाता है कंवर चुंडा को। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उदयपुर की पिछोला झील का निर्माण किसने करवाया था? बताना है साथियों कि उदयपुर की जो पिछोला झील है उसका निर्माण किसने करवाया? क्षेत्र सिंह ने, लक्ष्य सिंह यानी राणा लाखा ने, या फिर राणा कुंभा ने, या फिर मोकल ने। तो साथियों जो उदयपुर की पिछोला झील है इसका निर्माण करवाया था लक्ष्य सिंह ने। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्वप्रथम मराठों का प्रवेश राजपुताना के किस राज्य में हुआ? तो राजपुताना के किस राज्य में मराठा सर्वप्रथम प्रवेश किए? कोटा में, मेवाड़ में, जयपुर में या फिर जोधपुर में? तो साथियों यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कोटा। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। मराठा थे, उन्होंने सर्वप्रथम राजपुताना में कहाँ पर प्रवेश किया था? कोटा में। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। छप्पनिया काल घटित हुआ। जो छप्पनिया काल है साथियों, आपने काफी इसके बारे में चर्चा सुनी होगी, काफी बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। छप्पनिया जो अकाल था वो किस वर्ष में घटित हुआ था ये आपको बताना है। अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ एडी, यहाँ पर ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और साथियों इस टेस्ट सीरीज में हमने सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का ही सम्मिलित किया है, तो वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिल्ली का की स्थापना किसने की? यहाँ पर लिखा है दिल्ली का। दिल्ली का बाद में यानी अभी से क्या कहा जाता है? दिल्ली के नाम से जाना जाता है। पहले दिल्ली की जो स्थापना की थी वो दिल्ली का के नाम से की थी। वो किसने की थी साथियों? तोमर ने, प्रतिहार ने, परमार ने या राठौड़ ने? तो वो की थी तोमरों के द्वारा की गई थी साथियों। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
ये वंश है साथियों, प्रतिहार वंश हो गया, ठीक है, परमार, ये सारे आपके। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया? महाराणा सांगा ने <clears throat> इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया था? इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में परास्त किया था? दो युद्ध हुए थे, ठीक है। अभी यहाँ पर पूछा गया है तो वो है आपका खातौली का युद्ध, जहां पर महाराणा सांगा ने अपनी युद्ध में लड़ते हुए अपने एक बाजू कटवा ली थी, यानी एक बाजू इनकी क्या हो गई थी साथियों, कट गई थी इब्राहिम लोदी से लड़ते हुए पहले ही युद्ध में, खातौली का जो युद्ध हुआ था इनका उसमें। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किसने दिल्ली, जयपुर, बनारस, उज्जैन तथा मथुरा में वेधशालाएं जंतर मंतर बनवाए? तो यहाँ पर बात की गई है जंतर मंतर की। जंतर मंतर किसने बनवाए थे? जंतर मंतर कहाँ कहाँ पर बनवाए हैं? जयपुर में बनवाए हैं, बनारस में, दिल्ली में, उज्जैन में और मथुरा में। पांच जगह पर जंतर मंतर का निर्माण करवाया गया है। किसके द्वारा करवाया गया है साथियों? तो ये करवाया गया है सवाई जयसिंह के द्वारा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जयपुर नगर की स्थापना किसने की थी साथियों? जयपुर नगर की स्थापना किसने की थी? कमेंट करना है यदि आपको राइट आंसर पता है तो, नहीं तो नेक्स्ट टेस्ट सीरीज में इस क्वेश्चन को ऐड कर लेंगे। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मेवाड़ के किस शासक के समय में मेवाड़ मुगल संधि 1605 ईस्वी में हुई? देखो यहाँ पर संधि की बात की गई है कि मेवाड़ मुगल जो संधि है साथियों, मेवाड़ मुगलों की जो संधि हुई थी वो किस शासक के समय में हुई थी, ये यहाँ पर पूछा गया है। राणा सांगा, राणा प्रताप, अमर सिंह या फिर कर्ण सिंह। तो साथियों ये हुई थी कर्ण सिंह के समय में मेवाड़ और मुगलों के बीच में संधि। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थार मरुस्थल राजस्थान के कितने भाग पर विस्तृत है? जो थार मरुस्थल है साथियों राजस्थान के कितने प्रतिशत भाग पर विस्तृत है, ये आपसे पूछा गया है। दो तिहाई, एक तिहाई, तीन या फिर चौथाई। तो साथियों दो तिहाई भाग पर राजस्थान के दो तिहाई भाग पर थार मरुस्थल स्थित है, ये हो जाएगा विस्तृत है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा ऐसे रिपीट किया है। बढ़ते हैं साथियों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई है। ये क्वेश्चन आपके लिए है साथियों, आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या है। अगर आप राजस्थान जीके पढ़ते हो, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ते हो तो आपको पता होगा, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। इसका जो आंसर आपको क्या करना है साथियों, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। राजस्थान की उत्तर से ये हो गया उत्तर और दक्षिण। उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है ये आपको बतानी है कितनी है साथियों, 636 किमी है या 726 है या 826 है या फिर आठ सौ उनहत्तर है। तो कौन सी है साथियों, इनमें से राइट आंसर कौन सा है वो आपको करना है कमेंट। अगर आपको नहीं पता है राइट आंसर कौन सा है तो इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, नेक्स्ट जो टेस्ट सीरीज आएगी उसमें हम इसको ऐड कर देंगे। उम्मीद करता हूं साथियों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिएगा।